हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत। आप में से जो भी लोग ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं और स्पेशली ऑप्शंस बाइंग करते हैं, उनके लिए एक प्रॉब्लम हमेशा से रहता है, वो है आपका टाइम डीके का प्रॉब्लम। और वो हमेशा से हमारे अगेंस्ट यानी दुश्मन की तरह काम करता है हमारे लिए, और वो तीन तरीके से हमें हैम्पर करता है। कैसे? सबसे पहला, जहां पे हमें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा होता है वहां पे वो प्रॉफिट को कम कर देता है। दूसरा पॉइंट, जहां पे हमें छोटा मोटा प्रॉफिट मिल रहा होता है वहां पे उस प्रॉफिट को वो लॉस में कन्वर्ट कर देता है। तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, उसके ऊपर अगर हम बात करें तो जहां पे हमारा लॉस हो रहा होता है छोटा मोटा, उस लॉस को वो और भी बिग कर देता है। यानी इस तरीके से वो हैम्पर करता है और हमें अलग-अलग मार्केट सिचुएशन में नुकसान पहुंचाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे टाइम डीके के प्रॉब्लम से हम ओवरकम कर सकते हैं, कैसे हम उससे छुटकारा पा सकते हैं। बस इसके लिए आपको इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना होगा, क्योंकि वीडियो स्किप कर देंगे तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आप मिस कर देंगे। और आप में से जो भी लोग पहली बार चैनल पे विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके भी बेल आइकन दबा देना है, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव कंटेंट हम आपके लिए रेगुलरली शेयर करते रहेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि कैसे टाइम डीके हमारे लिए दुश्मन की तरह काम करता है, फिर मैं उससे छुटकारा का उपाय भी बताऊंगा ताकि आपको एक पिक्चराइज हो जाए कि किस तरीके से वो हमारे अगेंस्ट काम करता है। तो यहाँ पे हम आ गए हैं बैंक निफ्टी के 5 मिनट टाइम फ्रेम वाले चार्ट में, और ये जो चार्ट हम देख रहे हैं ये चार्ट है आपका नाइन्थ ऑफ अगस्त 2024 का, ताकि आप खुद से भी जाके वेरीफाई कर सकते हो कि हम यहाँ पे सही बता रहे हैं या फिर नहीं बता रहे। तो देखिए, मार्केट ओपन हुआ वो छोड़ दीजिए, मार्केट ने एक लो बनाया है आपका 1040 के करीब। इस लो को हम एज ए रेफरेंस ले रहे हैं, और यहाँ पे जो मार्केट ने यहाँ पे लो बनाया वो है आपका 50,400 करीब, ठीक है। अब मार्केट अभी कहाँ पे काम कर रहा है, लगभग यहाँ से आपका 120 पॉइंट ऊपर अभी ट्रेड कर रहा है, यानी अभी जो टाइम हो रहा है आपका 250 के करीब। क्लियर है। अब हम चलते हैं एक स्ट्राइक प्राइस यानी कॉल ऑप्शंस की बात कर लेते हैं। यहां पे हमें क्या करना होगा, कॉल ऑप्शंस बाय करना होगा। तो हमने क्या करा, 51,000 के कॉल ऑप्शंस को यहां पे हमने पिक करा। मार्केट कहां पे था, 50,400, ये हमारा था एलटीपी, और हमने 51,000 के कॉल ऑप्शंस को बाइंग करना प्रेफर करा। अब देखिए हमने कब बाई करा, जब मार्केट आपका 1040 करीब था। तो उस टाइम पे इसका प्राइस क्या था, 143 पे हमने इसको बाई करा। अब मार्केट अभी है कहाँ पे, करंट मार्केट प्राइस से 120 पॉइंट ऊपर है बैंक निफ्टी, लेकिन ये कितना नीचे है, इसकी अगर हम बात करें तो ये आपका वहीं पे यानी 143 के करीब है, यानी यहाँ पे हमें कोई प्रॉफिट नहीं मिल रहा है और जो भी हमारा ब्रोकरेज चार्ज है सब कुछ मिला के हमें यहाँ पे नुकसान हो रहा है, यानी यहाँ पे हम ओवरऑल 5 से 10 पॉइंट के नुकसान में चले जाएंगे। क्लियर है? हम सारे चार्जेस को इंक्लूड करके बता रहे हैं। अब हम आते हैं दूसरे स्ट्राइक प्राइस के ऊपर। दूसरा स्ट्राइक प्राइस हमने यहाँ पे लिया 50,500 के कॉल ऑप्शंस का और मार्केट अभी है 50,400। अब हो सकता है कि ये मैं क्या बता रहा हूँ आपको समझ में ना आए, लेकिन बस 2 मिनट का टाइम दीजिए, सारा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाएगा और मैं क्यों बता रहा हूँ ये भी आपको समझ में आ जाएगा। तो इसलिए मैंने बोला कि वीडियो को पूरा देखिए और जो मैंने स्टार्टिंग बताया वो सब कुछ आपको देखने को मिलेगा और time decay से आपको छुटकारा मिल जाएगा। अब यहाँ पे हम रेफरेंस लेते हैं 1040 वाले को और मार्केट इस टाइम पे कहाँ था, 323 के करीब था, यानी 50,500 का कॉल ऑप्शंस 323 पे था। अभी कहाँ पे 340 के करीब है, यानी लगभग यहाँ पे हमें 25 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा। क्लियर? इसके बाद अब हम आते हैं तीसरे पे, जो कि हमारा 50,000 का कॉल ऑप्शंस है और एलटीपी हमारा कहाँ पे था, ये बार बार लिख देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए, 50,400 पे था। अब इस टाइम भी हम रेफरेंस लेते हैं इसका और ये कहाँ पे था, 606 पे और अभी 655 पे, यानी यहाँ पे हमें मिल रहा है 50 पॉइंट के करीब का प्रॉफिट। और इस पीरियड में मार्केट ने कितना अपसाइड मूव दिखाया, लगभग आपका 120 पॉइंट, यानी 100 से 120 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया। तो देखिए हमने तीन स्ट्राइक प्राइस में काम करा, एक जगह हमें जीरो प्रॉफिट जीरो लॉस मिल रहा है अगर हम ब्रोकरेज चार्जेस को सब कुछ को हटा दें। दूसरे जगह हमें 25 पॉइंट के करीब का प्रॉफिट मिल रहा। तीसरे जगह हमें 50 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है। और इस पूरे पीरियड में बैंक निफ्टी आपका 100 से 120 पॉइंट का मूवमेंट दिखाया, क्योंकि हमने सारे स्ट्राइक प्राइस को एनालिसिस करने में थोड़ा सा टाइम लगा है, तो 20-25 पॉइंट का ऊपर नीचे हो सकता है, इसलिए हमने ले लिया है एज ए रेफरेंस में। तो देखिए अब मैं आपसे बोलूं कि आप कौन से स्ट्राइक प्राइस में काम करना ज़्यादा प्रेफर करोगे इस केस में, तो आप में से सारे लोगों का ऑप्शन होगा कि यहाँ पे हम तीसरे स्ट्राइक प्राइस में काम करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। तो मैं ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अगर आपको time decay से बचना है तो बहुत सारे पॉइंट के ऊपर फोकस करना होता है और उसमें सबसे पहला पॉइंट आता है स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन। और ध्यान रखना है ये इकलौता पॉइंट नहीं है, इसमें और भी पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। और स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन आप कैसे करेंगे और स्ट्राइक प्राइस के सिलेक्शन से जरिए हम टाइम वैल्यू को कैसे पीछे कर सकते हैं, time decay se kaise छुटकारा पा सकते हैं, वो मैं आपको चलिए अब एक्सप्लेन करता हूँ। तो यहाँ पे अब हम आ गए बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन पे, और ऑप्शन चेन पे अगर हम बात करें तो हमने कौन-कौन सा स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन किया था। सबसे पहला 51,000 का कॉल ऑप्शंस, दूसरा 50,500 का कॉल ऑप्शंस और तीसरा 50,000 का कॉल ऑप्शंस। अब सबसे ज्यादा प्रॉफिट हमें किसमें मिला था? 50,000 के स्ट्राइक प्राइस वाले कॉल ऑप्शंस में मिला था। और एलटीपी क्या था वो भी मैं आपको बता दूं, 50,400 करीब का एलटीपी था। यानी ये था हमारा एटीएम के आसपास वाला, ये था हमारा ओटीएम और ये था हमारा आईटीएम। तो सबसे ज्यादा प्रॉफिट हमें किसमें मिला था? आईटीएम मिला था। तो अगर आपको time decay से बचना है तो सबसे पहले स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करना सीखना होगा और हमेशा आपको आईटीएम वाले स्ट्राइक प्राइस को ही चूज करना होगा। क्यों? मैंने आपको एक बेहतर एग्जांपल लेके बता दिया है कि क्यों आईटीएम स्ट्राइक प्राइस हमेशा एक बेहतर ऑप्शन होता है अगर आप ऑप्शंस बाइंग करते हैं तो। अब जिनको नहीं पता है कि कैसे हम ओटीएम, एटीएम, आईटीएम का सिलेक्शन करें, मैं आपको सिंपल शब्दों में बता रहा हूं, सिर्फ आप 1 से 2 मिनट के टाइम में समझ जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शंस, यहाँ पे हम ऑप्शंस बाइंग की बात करें तो ऑप्शंस बाइंग के एंगल से ही देखेंगे। अब कॉल ऑप्शन जो बाई करते हैं उनको प्रॉफिट कब मिलेगा? जब मार्केट ऊपर साइड की तरफ जाएगा, क्लियर है। और जो लोग पुट ऑप्शंस बाई करते हैं उनको प्रॉफिट कब मिलेगा? जब मार्केट नीचे साइड की तरफ जाएगा। और अभी जो करंट मार्केट प्राइस है वो 50,500, तो हम इसी को रेफरेंस लेके चलते हैं। ये है हमारा एटीएम। तो एटीएम से ऊपर वाला जो भी पोर्शन होगा, अगर मार्केट उस तरफ जाएगा तभी कॉल बायर्स को प्रॉफिट मिलेगा। तो इससे ऊपर वाला जो भी पोर्शन होगा वो हमारा क्या कहलाएगा? ओटीएम। और जहां पे प्राइस है वो हमारा क्या कहलाएगा? एटीएम। और बाकी जो पोर्शन बच गया वो हमारा क्या कहलाएगा? आईटीएम। देखिए 50,000 इसी पोर्शन में आ रहा है, दैट मीन्स टू यहाँ पे हमने सही किया। अब एक कंफ्यूजन लोगों के मन में हमेशा बना रहता है कि यहाँ पे हमने जो ऑप्शन चेन का असेंडिंग ऑर्डर लिया, यानी 50,000, 500, 600, 700, 800 इस तरीके से। अब कई बार उल्टा हो जाता है, जैसे इसी को मैं उल्टा कर दूं तो फिर भी आपको कंफ्यूजन में नहीं पड़ना। जो मैंने कंसेप्ट बताया है कि यहाँ पे कॉल राइटर्स को प्रॉफिट मिलेगा जब प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जाएगा, यानी दैट मीन्स टू 50,000, 600, 700, 800, 900 इस तरफ जाएगा तभी हमें प्रॉफिट मिलेगा। तो एटीएम क्या है? ये है आपका एटीएम। तो दैट मीन्स टू ये वाला जो पोर्शन हो गया ये हमारा क्या कहलाएगा? ओटीएम कहलाएगा। ये पोर्शन हमारा एटीएम कहलाएगा और बाकी जो बच गया वो कहला जाएगा आईटीएम।
तो ये किस असेंडिंग ऑर्डर में है उससे आपको कंफ्यूजन नहीं होना। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि एनएसई की वेबसाइट पे कुछ और है, किसी और वेबसाइट पे कुछ और है। तो यहाँ पे हम अपने सहूलियत के हिसाब से ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेकिन जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया उस कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे पुट ऑप्शंस की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम असेंडिंग ऑर्डर की बात कर लेते हैं। तो पुट ऑप्शंस में जब मार्केट करंट मार्केट प्राइस से नीचे जाएगा तो पुट बायर्स को प्रॉफिट मिलता है। तो एलटीपी यानी करंट मार्केट प्राइस यहाँ पे है और मार्केट 50,000, 400, 300, 200, 100 पे जाएगा तो प्रॉफिट मिलेगा। दैट मीन्स टू ये हमारा क्या कहला जाएगा, ओटीएम वाला पोर्शन, यानी जिस डायरेक्शन में पुट बायर्स को प्रॉफिट मिलेगा वो कहलाएगा ओटीएम, और जहां पे मार्केट है वो कहलाएगा एटीएम, और बाकी वाला पोर्शन कहला जाएगा आईटीएम। यही अगर आप इसको उल्टा भी कर दे तो ऊपर नीचे हो जाएगा, लेकिन कॉन्सेप्ट वही रहेगा। जैसे मैं इसको उल्टा कर देता हूँ, कई जगह आपको उल्टा मिलेगा, कंफ्यूजन नहीं होना। पुट राइटर्स को प्रॉफिट कब मिलेगा, जब मार्केट जाएगा नीचे के डायरेक्शन में, यानी 50,500 से 400, 300, 200, 100 इस तरफ जाएगा तो प्रॉफिट मिलेगा। दैट मीन्स टू ये वाला जो पोर्शन हो जाएगा ये कहलाएगा ओटीएम पुट बायर्स के लिए, यानी पुट साइड के लिए ओटीएम कहला जाएगा। जहां पे है वो कहलाएगा एटीएम, ये तो कोई चेंज नहीं होगा, और ये वाला कहला जाएगा आपका आईटीएम। तो उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा। अगर आपको कंफ्यूजन हो तो इस पोर्शन को एक बार और देख लीजिएगा, क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। और मैंने उल्टा सीधा दोनों केस में बता दिया ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। अब यहाँ पे एक और कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा समझिए, क्यों मैं बात कर रहा हूं आईटीएम में काम करने के लिए। जैसे ये अभी आपका अपोजिट साइड में, इसको मैं अपने अकॉर्डिंग सही डायरेक्शन में ले लेता हूं। क्यों मैं आपको बात कर रहा हूं आईटीएम में काम करने का, क्योंकि यहां पे हमेशा आपको कुछ ना कुछ इंट्रेंसिक वैल्यू देखने को मिलेगा, जिसको हम लोग रियल वैल्यू भी बोलते हैं। और जैसे ही हम ओटीएम में जाते हैं, ओटीएम में क्या होता है, आपका इंट्रेंसिक वैल्यू जीरो रहता है, यानी पूरा का पूरा यहाँ पे आपको टाइम वैल्यू देखने को मिलेगा। तो जैसे हम ओटीएम में काम करते हैं पूरा का पूरा टाइम वैल्यू रहता है और टाइम डिके के चक्कर में हम फंस जाते हैं। तो हमेशा वो स्ट्राइक प्राइस चूज करना होगा जिसमें थोड़ा ही सही लेकिन कुछ ना कुछ इंट्रेंसिक वैल्यू जरूर हो। और आईटीएम में हमेशा इंट्रेंसिक वैल्यू रहता है। कैलकुलेट करना है तो मैं फॉर्मूला बता देता हूँ। कॉल साइड की तरफ कैलकुलेट करना है तो एलटीपी यानी जहां पे मार्केट प्राइस है उसमें से स्ट्राइक प्राइस माइनस कर दीजिए, वो कहला जाएगा आपका उस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस का इंट्रेंसिक हुआ। जैसे अगर हम 50,500 कर लेते हैं और यहाँ पे हमने 50,000 चूज किया तो दैट मीन्स टू एलटीपी हमारा क्या है 50,500, इसमें से हमने 50,000 माइनस कर दिया। दैट मीन्स टू इस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस का इंट्रेंसिक वैल्यू है 500। इसका मतलब क्या है कि अगर बैंक निफ्टी यहीं पे एक्सपायर करता है तो इसका जो वैल्यू है 572, तो इसमें से 72 खत्म हो जाएगा और ये 500 के प्राइस पे एक्सपायर हो जाएगा। वहीं पुट साइड की तरफ अगर हम बात करें तो इसके लिए आईटीएम क्या होगा, ये वाला पोर्शन आईटीएम कहलाएगा तो इसके लिए फॉर्मूला अलग है। इसके लिए है स्ट्राइक प्राइस, जो भी स्ट्राइक प्राइस आपने चूज किया उसमें से एलटीपी माइनस कर दिया। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे 50,800 चूज करते हैं तो 50,800 माइनस 50,500, यानी यहाँ पे इसका इंट्रेंसिक वैल्यू है 300। और इधर का देख लीजिए, इधर का एलटीपी क्या है 546, यानी अगर मार्केट इसी लेवल पे एक्सपायर करता है तो इसका वैल्यू सिर्फ 300 रह जाएगा, यानी यहाँ पे 250 पॉइंट का हमें टाइम डीके देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आप ये भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि किस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस में कितना टाइम वैल्यू है और कितना इंट्रेंसिक वैल्यू है, और ये सिर्फ और सिर्फ आईटीएम में पता कर सकते हैं, इसलिए हमें आईटीएम में काम करना है। तो यहाँ पे हमने पहले पॉइंट के ऊपर बात कर लिया और इसको लेके कुछ कंफ्यूजन है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएगा, आपके कंफ्यूजन को हम दूर करने की कोशिश जरूर करेंगे। अब हम आते हैं दूसरा पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है, जैसे हम यहाँ पे ट्रेड करते हैं और जब भी मार्केट आपका रेंज बाउंड हो तो उस टाइम पे क्या करना है, ऑप्शंस बाइंग से हमें अवॉइड करना है, यानी ऑप्शंस बाइंग से हमें दूर रहना है। क्यों दूर रहना है? क्योंकि इस टाइम पे अगर आप ऑप्शंस बाइंग करेंगे तो लॉस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे जो ऑप्शंस का प्रीमियम है उसमें हमें तेजी से डीके देखने को मिलेगा। तो इसलिए जब मार्केट आपका रेंज बाउंड है तो उस टाइम पे ट्रेड नहीं करना। अब आप में से बहुत सारे लोगों के मन में सवाल उठ रहा होगा कि सर हम पता कैसे करें कि मार्केट रेंज बाउंड है या नहीं है। तो इसलिए मैंने बताया था कि इस वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा, बस लास्ट तक बने रहना है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि रेंज बाउंड मार्केट आप आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हो, वो भी सिंपल तरीके से, कुछ कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। बस ऑप्शन चेन वाला जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया वो भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। समझ में नहीं आया तो वीडियो को एक बार और देखने की कोशिश कीजिएगा, नहीं समझ में आता है कमेंट कीजिएगा, आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, मैं हर एक एंगल से हेल्प करूंगा, बिल्कुल फ्री, कुछ भी आपको पे करने की जरूरत नहीं है। तो चलिए इस पॉइंट पे हम समझते हैं। तो अब हम आते हैं बैंक निफ्टी के डेली टाइम फ्रेम वाले चार्ट पे और यहाँ पे हम फाइंड करते हैं रेंज बाउंड मार्केट आइडेंटिफाई करने का सिंपल तरीका। यहाँ पे मैं आपको दो स्टेप बताऊंगा रेंज बाउंड मार्केट को आइडेंटिफाई करने का। तो सबसे पहले जब भी हम एनालिसिस करते हैं, एक और पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब भी हम एनालिसिस करते हैं तो हम जाते हैं हायर टाइम फ्रेम, यानी शॉर्ट में हम एचटीएफ बोलते हैं, हायर टाइम फ्रेम। और जब भी हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना रहता है तो हम जाते हैं लोअर टाइम फ्रेम, यानी एलटीएफ लोअर टाइम फ्रेम। तो इसलिए यहाँ पे हम आ गए डेली चार्ट पे एनालिसिस करने के लिए, ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए जाते हैं तो 15 मिनट या फिर 5 मिनट टाइम फ्रेम वाले चार्ट में आप जा सकते हैं। क्लियर है?
अब देखिए, सबसे पहला आप कैंडलस्टिक के बेसिस पे भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कब मार्केट आपका रेंज बाउंड है और कब नहीं है। जैसे यहीं पे देख लीजिए, ये कैंडल का लो हो गया और ये कैंडल का हाई हो गया, और तीन से चार कैंडल लगातार इसके बीच में ही, यानी ये सारा कैंडल क्या बनाया, इनसाइड बार का फॉर्मेशन किया है। तो जब भी इस तरीके का इनसाइड बार कैंडल का फॉर्मेशन हो, समझ जाइए मार्केट क्या है, रेंज बाउंड मार्केट है, और ऐसे में ऑप्शंस बाइंग से परहेज करना है, चाहे कॉल साइड की तरफ हो या पुट साइड की तरफ हो। ऑप्शंस बाइंग मैं बता रहा हूं तो दोनों ऑप्शंस बाइंग आता है, कॉल या पुट, क्योंकि दोनों तरफ प्रीमियम डीके होगा। यहाँ पे जो आएगा वो दोनों साइड का प्रीमियम डीके काफी फास्ट होगा, और एज ए रिजल्ट यहाँ पे हम चाहे कॉल ऑप्शंस बाई करें या फिर आप पुट ऑप्शंस बाई करो या फिर दोनों एक साथ बाई कर लो, फिर भी आपको लॉस उठाना पड़ेगा क्योंकि मार्केट रेंज बाउंड है और दोनों साइड का प्रीमियम में डीके होगा। और यहाँ पे हम आईटीएम में भी प्रीमियम में डीके देखें, क्योंकि आईटीएम में थोड़ा ही सही लेकिन कुछ ना कुछ टाइम वैल्यू जरूर रहता है और वही टाइम वैल्यू हमें नुकसान देता है। तो इस तरीके के मार्केट से बचना है। जैसे अभी की ही बात कर ले, ये जो कैंडल आपका फॉर्म हुआ है सिक्स्थ ऑफ अगस्त, इसके बाद लगातार दो तीन जो कैंडल फॉर्म हुआ तो वो हमें क्या दिखा रहा है, सारा का सारा इनसाइड बार कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है और ये भी मार्केट को रेंज बाउंड इंडिकेट कर रहा है। तो ऐसे में प्रॉफिट बनाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इस केस में क्या करना है, ऑप्शंस बाइंग को जो भी लोग ऑप्शंस बाइंग करते हैं इस केस में अवॉइड कर सकते हैं। कब करना है इसके बाद, अगर मार्केट इसको ब्रेक करके ऊपर या नीचे गया तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। जैसे यहीं पे इसको ब्रेक करके नीचे आए तो इस दो दिन काम कर सकते थे, फिर अगले दो तीन दिन काम नहीं करेंगे। यानी ऑप्शंस बाइंग करते हैं तो डेली आपके लिए ट्रेड सेटअप नहीं बनता है। और कुछ लोग जानना चाहते हैं कि INTRADAY में भी टाइम डिके करता है, तो INTRADAY में भी time decay crucial role play करता है, लेकिन उतना ज़्यादा प्ले नहीं करता है। जब आप इसको ओवरनाइट पोजीशंस में कैरी करते हैं तब जाके ये मेजर रोल प्ले करता है, लेकिन थोड़ा ही सही, जब रेंज बाउंड मार्केट है INTRADAY में भी time decay crucial role play करता है। मैंने आज जो एग्जांपल लिया वो INTRADAY का ही एग्जांपल लिया है, कोई हमने होल्ड नहीं किया, उसके बावजूद भी देख सकते हैं किस तरीके से टाइम डीके प्ले किया था। रेंज बाउंड मार्केट को आइडेंटिफाई करने का दूसरा तरीका है बेस्ड ऑन इंडिकेटर, और यहाँ पे जो हमने लिया है बॉलिंजर बैंड इंडिकेटर लिया है, जिसको आप आसानी से ऐड कर सकते हैं। बॉलिंजर आप टाइप करेंगे तो बॉलिंजर बैंड इंडिकेटर आपको मिल जाएगा किसी भी ब्रोकर में या नहीं तो ट्रेडिंग व्यू पे मिल जाएगा। अब इसमें कैसे हम रेंज बाउंड मार्केट को आइडेंटिफाई करें, तो देखिए बॉलिंजर बैंड का जो बैंड का साइज है यहाँ पे काफी ज्यादा है और यहाँ पे नैरो हो गया। तो जैसे ही ये नैरो हुआ ये हमें इंडिकेट कर रहा है क्या है, मार्केट यहाँ पे रेंज बाउंड है, तो ऐसे में हमें काम नहीं करना है। उसके बाद जैसे ही मार्केट इस रेंज से बाहर निकला, ये एक्सटेंड हो रहा है, तो यहाँ पे काम करना है। यानी जैसे ही बॉलिंजर बैंड का डायरेक्शन इस तरीके से या फिर इस तरीके से हुआ, हमें पता चल गया कि रेंज बाउंड मार्केट खत्म हो गया, फिर आप ऑप्शंस बाइंग कर सकते हैं।
क्लियर है? इसके बाद यानी एक चीज ध्यान रखिए, बॉलिंजर बैंड का डायरेक्शन अगर आपका दो तरीके का हो, इस तरीके का हो या फिर इस तरीके का हो, काम कर सकते हैं, या नहीं तो इस तरीके का हो या फिर इस तरीके का हो तो काम कर सकते हैं। कब ना कब काम नहीं करना है, फ्लैट हो बॉलिंजर बैंड का डायरेक्शन तो काम नहीं करना है। जैसे मैं आपको और भी एग्जांपल दिखा रहा हूँ, जैसे यहाँ पे भी लेंथ थोड़ा ज़्यादा है लेकिन लाइन आपका फ्लैट है, तो इस केस में हमें काम नहीं करना है। इसके बाद देखिए जस्ट जब यहाँ पे मोमेंटम आया था, इसका डायरेक्शन ऊपर हो गया, इसका डायरेक्शन नीचे हो गया, तो इस केस में हमें काम करना है। फिर जैसे ही फ्लैट हुआ तो ये भी आपका फ्लैट हो गया और ये भी ऑलमोस्ट आपका फ्लैट हो गया, तो इस केस में फिर से काम नहीं करना। तो इस तरीके से बॉलिंजर बैंड भी आपको मदद करेगा रेंज बाउंड मार्केट को आइडेंटिफाई करने का। तो दो केस में ऑप्शंस बाइंग मत कीजिए रेंज बाउंड मार्केट में, और ओटीएम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन गलती से भी नहीं करना। दो चीज का ध्यान रखिए, टाइम डिके से बहुत हद तक छुटकारा मिल जाएगा। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं ये कंटेंट आपके काम की होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।